एक देश एक चुनाव, एक राष्ट्र एक चुनाव, ये कोई नई संकल्पना नहीं है। पहले भी हमारे देश में एक साथ चुनाव होते थे और फिर आप देखिए कि आगे एक साथ चुनाव करवाए जाने की बात भी हो रही है। तो इस टॉपिक के बारे में आज हम लोग विस्तार से चर्चा करने वाले हैं। आखिर एक साथ एक चुनाव क्या होता है, एक राष्ट्र एक चुनाव होता क्या है और इसकी जरूरत क्यों महसूस की जा रही है एक साथ चुनाव करवाने की, इसकी पृष्ठभूमि क्या है। अब आप देखिए बहुत सारे लोग इसके पक्ष में भी रहते हैं और इस पक्ष में रहने के उनके तर्क क्या हैं, वो किन बातों को इसका पक्ष करते हैं, सपोर्ट करते हैं, उन बातों पर भी हम लोग बात करेंगे। और इसके जो विरोध कर रहे हैं एक साथ चुनाव करवाने का, उनके क्या तर्क हैं, उन पर भी बात कर लेंगे और आगे की राय क्या हो सकती है उस पर भी हम लोग बात करेंगे। और वैसे आपको बता दूं कि जो चुनाव होते हैं ना, चाहे आपकी विधानसभाओं के हों, राज्यसभा लोकसभा के हों, राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति के हों, ये सब चुनाव करवाता है election कमीशन ऑफ इंडिया, भारतीय निर्वाचन आयोग। एक संवैधानिक संस्था है। संविधान के अनुच्छेद 324 के तहत इसकी स्थापना की बात की गई है। 25 जनवरी 1950 में स्थापना हुई थी। नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। सुकुमार सेन पहले हमारे मुख्य चुनाव आयुक्त थे। one nation one election की बात कर रहा हूं मैं। और इससे आप देखिए आपके प्रीलिम्स हो, मुख्य परीक्षा हो, निबंध हो, कहीं भी किसी भी तरह का क्वेश्चन पूछा जाता है, चाहे सिविल सर्विस की बात हो या स्टेट पीसीएस की, वनडे एग्जाम में भी क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। लोकसभा और राज्यों की विधानसभाओं के चुनाव एक साथ कराए जाने के मसले पर लंबे समय से बहस चल रही है और प्रधानमंत्री मोदी भी ने भी इस विचार का समर्थन कर इसे आगे बढ़ाया है। और आपको बता दूं कि इस मसले पर चुनाव आयोग, नीति आयोग, विधि आयोग, संविधान समीक्षा विचार कर चुके हैं। और कुछ समय पहले आपने देखा होगा कि विधि आयोग ने एक साथ चुनाव करवाने के मुद्दे पर विभिन्न राजनीतिक दलों, क्षेत्रीय पार्टियों, प्रशासनिक अधिकारियों की राय जानने के लिए एक कॉन्फ्रेंस का आयोजन भी किया था। तो सबसे पहले आपके मन में यही सवाल आ रहा है कि एक चुनाव होता कैसे है। तो आप देखेंगे कि देश की वर्तमान अगर प्रणाली को देखें, चुनाव प्रणाली को, तो लोकसभा और विधानसभाओं के लिए पांच साल के अंतराल में अलग-अलग चुनाव होते हैं। कहने का सीधा सा मतलब है कि अभी आप लोगों ने देखा है कि 2019 में आपके लोकसभा चुनाव हुए थे। अब आप देखिए पांच साल बाद 2024 में आपके लोकसभा चुनाव होना है।
अगर आप लोग किसी राज्य में रह रहे हैं तो आपने देखा होगा, अभी उत्तर प्रदेश का उदाहरण ले लीजिए आप लोग, 2022 में चुनाव हुए, अब आप देखिए कब होंगे, 2027 में चुनाव होंगे, पाँच साल में। पहले भी हो सकते हैं अगर भंग हो जाए विधानसभा या लोकसभा। यानी जब लोकसभा और विधानसभाओं का कार्यकाल समाप्त होता है या उनमें से किसी एक को समय से पहले भंग कर दिया जाता है, राज्य विधानसभाओं के कार्यकाल के लिए आवश्यक नहीं है कि वह लोकसभा या अन्य विधानसभाओं के कार्यकाल के समाप्त होने के साथ ही समाप्त हों। इस कारण से चुनाव कराने का कार्य लगभग साल भर चलता रहता है और हर साल आप देखते होंगे किसी न किसी राज्य में चुनाव होता ही रहता है हमारे देश में। एक देश एक चुनाव प्रणाली का प्रस्ताव प्रत्येक पांच साल के अंतराल में सभी विधानसभाओं और लोकसभाओं के चुनाव एक साथ कराए जाएं और इसका अर्थ यह होगा कि मतदान एक ही दिन चरणबद्ध तरीके लोकसभा और राज्य विधानसभाओं के सदस्यों के चुनाव के लिए अपना वोट डाल, वोट डाल सकें। यानी कि आपकी भी टेंशन खत्म हो जाएगी। आप एक दिन निकलेंगे और आप देखिए लोकसभा का और विधानसभा का चुनाव करके आएंगे, वोट डाल के आएंगे, अपना विधायक चुनने के लिए वोट डालाएंगे, अपना लोकसभा सदस्य भी चुनने के लिए वोट करके आप आ जाएंगे। इसकी अगर हम लोग ऐतिहासिक पृष्ठभूमि को देखें तो भारत में विधानसभाओं और लोकसभाओं के लिए एक साथ चुनाव कराना कोई नया विचार नहीं है। भारत में इससे पहले आप लोग उन्नीस सौ बावन में जाइए, उन्नीस सौ सत्तावन, उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ सड़सठ में लोकसभा और विधानसभाओं के चुनाव एक साथ ही आयोजित होते थे और उस समय भी हो चुके। उन्नीस सौ अड़सठ से उनहत्तर के बीच कुछ विधानसभाओं के समय से पहले विघटन के कारण इस प्रणाली को बंद कर दिया गया था। परेशानी यहां हुई है कि जब आप देखिए कुछ राज्यों की जो विधानसभाएं थीं उनका विघटन कर दिया गया था, तो आप देखिए उन्हें वहां जल्दी चुनाव करवाने की जरूरत पड़ने लगी। इसके बाद भारतीय चुनाव प्रणाली में केंद्र और राज्यों के लिए अलग-अलग चुनाव आयोजित होते हैं। यानी कि वो आप देखते हैं जो प्रक्रिया चली आ रही थी ना, उसमें आप देखते हैं कि गड़बड़ी हो गई। चुनाव आयोग की वार्षिक रिपोर्ट उन्नीस सौ सतासी में भी एक साथ चुनाव कराने का विचार प्रस्तुत किया गया था। वर्ष आप देखते हैं कि या आप देखें वर्ष 2018 में विधि आयोग ने आप देखते हैं एक साथ चुनाव के क्रियान्वयन का समर्थन करते हुए एक मसौदा भी प्रस्तुत रिपोर्ट प्रस्तुत की, जिसमें एक देश एक चुनाव के लिए चुनावी कानून में बदलाव की सिफारिश की गई थी और इसमें एक साथ चुनाव कराने से संबंधित कानूनी और संवैधानिक बाधाओं और समाधानों की जांच भी की गई थी। क्या की गई थी? जांच भी की गई थी। अब आप देखिए इसकी जरूरत क्यों पड़ रही है, सबसे पहले तो आप लोग यही जान लीजिए जरूरत एक देश एक चुनाव की क्यों पड़ रही है। तो इसमें आप देखिए किसी भी जीवंत लोकतंत्र में चुनाव एक अनिवार्य प्रक्रिया है। स्वस्थ एवं निष्पक्ष चुनाव लोकतंत्र की आधारशिला होते हैं। भारत जैसे विशाल देश में निर्बाध रूप से निष्पक्ष चुनाव कराना हमेशा से एक चुनौती रहा है और हम लोग दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र होने की बात भी करते हैं।
अगर हम देश में होने वाले चुनावों पर नजर डालें तो पाते हैं कि हर वर्ष किसी न किसी राज्य में चुनाव होते रहते हैं। चुनाव की इस निरंतरता के कारण देश हमेशा चुनावी मोड में रहता है और इस, इससे न केवल प्रशासनिक और नीतिगत निर्णय प्रभावित होते हैं बल्कि देश के खजाने पर भा-, भारी बोझ भी पड़ता है। इस सबके सबसे बचने के लिए नीति निर्माताओं ने लोकसभा और राज्य की विधानसभाओं को चुनाव एक साथ कराने का विचार भी बनाया है। याद रहे, देश में इनके अलावा पंचायत और नगर पालिकाओं के चुनाव भी होते हैं, किंतु ए, एक देश एक चुनाव में इन्हें शामिल नहीं किया जाता है। और आप लोगों को बता दूं, जो आपके स्थानीय चुनाव होते हैं ना, पंचायतों के, नगर पंचायतों के, इनके लिए हर राज्य में चुनाव आयोग होता है। जैसे उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश निर्वाचन आयोग है, मध्य प्रदेश में मध्य प्रदेश निर्वाचन आयोग आपको देखने को मिलेगा। आपको बता दूं कि एक देश चुनाव, लोकसभा और राज्य की विधानसभाओं को चुनाव एक साथ करवाने का वैचारिक उपक्रम है। यह देश के लिए कितना सही होगा और कितना गलत, इस पर कभी खत्म न होने वाली बहस की जा सकती है, लेकिन इस विचार को धरातल पर लाने के लिए इसकी विशेषताओं की जानकारी होनी चाहिए। और जैसा कि आपको बताया कि पहले भी ये होते रहे हैं, ये कोई नई बात नहीं है। एक तरफ जहां, जहां कुछ जानकारों का मानना है कि अब देश की जनसंख्या बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, लिहाजा एक साथ चुनाव करा पाना संभव भी नहीं है, तो वहीं दूसरी तरफ कुछ विश्लेषक कहते हैं कि अगर देश की जनसंख्या बढ़ी है तो तकनीक और अन्य संसाधनों का भी विकास हुआ है और इसलिए एक देश एक चुनाव की संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता है। परंतु इन सबसे इसकी सार्थकता सिद्ध नहीं होती। इसके लिए हमें इसके पक्ष और विपक्ष में दिए गए तर्कों का विश्लेषण करना होगा। सबसे पहले आप देखिए, एक देश एक चुनाव के समर्थन में दिए जाने वाले तर्क कौन कौन से हैं, इन्हें नोट कर लीजिए आप लोग। तो सबसे पहले इसके पक्ष में कहा जाता है कि एक देश एक चुनाव के पक्ष में कहा जाता है कि यह विकासोन्मुखी विचार है, विकासोन्मुखी विचार है। जाहिर है कि लगातार चुनाव के कारण देश में बार-बार आदर्श आचार संहिता लागू करनी पड़ती है और इस वजह से सरकार आवश्यक नीतिगत निर्णय नहीं ले पाती है, विभिन्न योजनाओं को लागू नहीं लागू करने समस्या आती है और इसके कारण विकास कार्य प्रभावित होते हैं। और आपको बता दूं कि आदर्श आचार संहिता या model of code of conduct चुनावों की निष्पक्षता बरकरार रखने के लिए बनाया गया है और इसके तहत निर्वाचन आयोग द्वारा चुनाव अधिसूचना जारी करने के बाद सत्ताधारी दल के द्वारा किसी परियोजना की घोषणा, नई स्कीमों की शुरुआत या फिर वित्तीय मंजूरी और नियुक्ति प्रक्रिया की मनाही रहती है। और इसके पीछे निहित उद्देश्य यही है कि सत्ताधारी दल को चुनाव में अतिरिक्त लाभ ना मिल सके, इसलिए यदि देश में एक ही बार में लोकसभा और राज्यों की विधानसभाओं का चुनाव कराया जाए तो आदर्श आचार संहिता कुछ ही समय तक लागू रहेगी और इसके बाद विकास कार्यों को निर्बाध पूरा किया जा सकेगा। इसके पक्ष में एक तर्क ये भी दिया जाता है कि एक देश एक चुनाव के पक्ष में तर्क है कि इस इससे बार बार चुनाव में होने वाले भारी खर्चे में कमी आएगी और बार बार चुनाव होते रहने से सरकारी खजाने पर अतिरिक्त आर्थिक बोझ भी पड़ता है। चुनाव पर होने वाले खर्च में लगातार हो रही वृद्धि इस बात का सबूत भी है, यह देश की आर्थिक सेहत के लिए ठीक नहीं है।
एक तर्क इसके पक्ष में यह भी दिया जाता है, एक देश एक चुनाव के पक्ष में दिए जाने वाले तर्क में इससे काले धन और भ्रष्टाचार पर रोक लगाने में मदद मिलेगी। और यह किसी से छिपा नहीं कि चुनाव के दौरान राजनीतिक दलों और प्रत्याशियों द्वारा काले धन का इस्तेमाल खुलकर किया जाता है। और हालांकि देश में प्रत्याशियों द्वारा चुनाव में किए जाने वाले खर्च की सीमा निर्धारित की गई, किंतु राजनीतिक दलों द्वारा किए जाने वाले खर्च की कोई सीमा निर्धारित नहीं की गई है। कुछ विश्लेषक यह भी मानते हैं कि लगातार चुनाव होते रहने से राजनेताओं और पार्टियों को सामाजिक समरसता भंग करने का मौका मिल जाता है और जिसकी वजह से अनावश्यक तनाव की परिस्थिति परिस्थितियां बन जाती हैं। एक साथ चुनाव कराए जाने से इस प्रकार की समस्याओं से निजात पाई जा सकती है। इसके पक्ष में एक और तर्क दिया जाता है, एक साथ चुनाव कराने से सरकारी कर्मचारियों और चुनाव सुरक्षा बलों को बार बार चुनाव ड्यूटी पर लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और आप देखिए कि इससे उनका समय तो बचेगा ही और वे अपने कर्तव्यों का पालन भी सही तरीके से कर पाएंगे। आपको बता दें कि हमारे यहाँ चुनाव कराने के लिए शिक्षकों और सरकारी नौकरी करने वाली कर्मचारियों की सेवाएं ली जाती हैं और जिससे उनका कार्य प्रभावित होता है। इतना ही नहीं, निर्बाध चुनाव कराने के लिए भारी संख्या में पुलिस और सुरक्षा बलों की तह ते इसके अलावा बार बार होने वाले चुनाव से आम जनजीवन भी प्रभावित होता है। अब आप देखिए इसके पक्ष वाले तर्क हो गए। अब जो लोग इसका विरोध करते हैं वो क्या कहते हैं, एक देश एक चुनाव का विरोध क्यों? तो एक देश एक चुनाव के विरोध में विश्लेषकों का मानना है कि संविधान ने हमें संसदीय मॉडल प्रदान किया है जिसके तहत लोकसभा और विधानसभाएं पांच वर्षों के लिए चुनी जाती हैं, लेकिन एक साथ चुनाव कराने के मुद्दे पर हमारा संविधान मौन है। संविधान में कई ऐसे प्रावधान हैं जो इस विचार के बिल्कुल विपरीत दिखाई देते हैं। मसलन अनुच्छेद दो के तहत संसद द्वारा किसी नए राज्य को भारतीय संघ में शामिल किया जा सकता है। अनुच्छेद तीन के तहत संसद कोई नया राज्य राज्य बना सकती है जहां अलग से चुनाव कराने पड़ सकते हैं। और आप देखिए इसी प्रकार अनुच्छेद पचासी दो खा के अनुसार राष्ट्रपति लोकसभा को और अनुच्छेद एक सौ चौहत्तर दो खा के अनुसार राज्यपाल विधानसभा को पांच वर्ष से पहले भी भंग कर सकते हैं। अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत युद्ध, बाह्य आक्रमण, सशक्त विद्रोह की स्थिति में राष्ट्रीय आपातकाल लगाकर लोकसभा का कार्यकाल बढ़ाया जा सकता है। और इसी तरह अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत राज्यों में राष्ट्रपति शासन लगाया जा सकता है। ऐसी स्थिति में संबंधित राज्य के राजनीतिक समीकरण में अप्रत्याशित उलटफेर होने से वहां फिर से चुनाव की संभावना बढ़ जाती है। ये सारी परिस्थितियां एक देश एक चुनाव के नितांत विपरीत है। अब आप मान देख लीजिए, मान लीजिए कहीं का आप देखते विधानसभा भंग हो गई, लोकसभा भंग हो गई, तो क्या पूरी सभी विधानसभाओं को, लोकसभा को भंग करके फिर से एक साथ चुनाव करवाए जाएंगे? ये भी परेशानी खड़ी कर देता है। एक देश एक चुनाव के विरोध में दूसरा तर्क ये भी दिया जाता है कि यह विचार देश के संघीय ढांचे के विपरीत होगा, संसदीय लोकतंत्र के लिए घातक कदम होगा। लोकसभा और राज्यों की विधानसभाओं के चुनाव एक साथ करवाने पर कुछ विधानसभाओं की मर्जी के खिलाफ उनके कार्यकाल को बढ़ाया या फिर घटाया जाएगा, जिससे राज्यों की स्वायत्तता प्रभावित हो सकती है। भारत का संघीय ढांचा संसदीय शासन प्रणाली से प्रेरित है और संसदीय शासन प्रणाली में चुनाव की चुनावों की बारंबारता एक अकाट्य सच्चाई है। अब मान लीजिए 2024 में लोकसभा चुनाव होने हैं, लेकिन आप देखिए कुछ राज्यों के तो 2027 में होना है, 26 में होना है, 25 में होना है, तो क्या उन्हें पहले ही भंग कर दिया जाएगा उनकी विधानसभाओं को और 2024 में ही सभी राज्यों के चुनाव करवा दिए जाएंगे? ये भी तो समस्या है। एक देश एक चुनाव के विरोध में एक तर्क ये भी दिया जाता है, अगर लोकसभा और राज्यों की विधानसभाओं के चुनाव एक साथ करवाए गए तो ज्यादा संभावना है कि राष्ट्रीय मुद्दों के सामने क्षेत्रीय मुद्दे गौण हो जाएं। इसके विपरीत क्षेत्रीय मुद्दों के सामने राष्ट्रीय मुद्दे अपना अस्तित्व खो दें। दरअसल लोकसभा और विधानसभाओं के चुनाव का स्वरूप और मुद्दे बिल्कुल अलग होते हैं। लोकसभा के चुनाव जहां राष्ट्रीय सरकार के गठन के लिए होते हैं, वहीं विधानसभा के चुनाव राज्य सरकार का गठन करने के लिए होते हैं। इसलिए लोकसभा में जहां राष्ट्रीय महत्व के मुद्दों को प्रमुखता दी जाती है, वहीं विधानसभा चुनाव में क्षेत्रीय महत्व के मुद्दे आगे रहते हैं। जैसे आपको बता देता हूं, 2018 में विधानसभा चुनाव हुए आपके राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, यहाँ कांग्रेस की सरकार बनी। लेकिन आप देखने होंगे कि 2019 में जब लोकसभा के चुनाव हुए तो एक तरफा बीजेपी की सरकार बनी और आप देखिए लोकसभा में तीनों राज्यों में एक तरफा जीत हुई भारतीय जनता पार्टी की लोकसभा चुनाव में। तो यही आप देखते हैं कि हर चुनाव में मुद्दे अलग होते हैं। और इसके विरोध में एक और तर्क दिया जाता है, लोकतंत्र को जनता का शासन कहा जाता है और देश में संसदीय प्रणाली होने के नाते अलग अलग समय पर चुनाव होते रहते हैं और जनप्रतिनिधियों को जनता के प्रति लगातार जवाबदेह बने रहना पड़ता है। इसके अलावा कोई भी पार्टी या नेता एक चुनाव जीतने के बाद निरंकुश होकर काम नहीं कर सकता, क्योंकि उसे छोटे छोटे अंतरालों पर किसी न किसी चुनाव का सामना करना पड़ता है। विश्लेषकों का मानना है कि अगर दोनों चुनाव एक साथ कराए जाते हैं तो ऐसा होने की आशंका बढ़ जाएगी। अभी आप देखते हैं ना कि आपके नेताजी चुनाव जीतते हैं और फिर गायब हो जाते हैं, फिर पाँच साल बाद आ जाते हैं और बीच में आप देखते हैं कि कोई छोटे छोटे चुनाव होते हैं तो उसमें भी उनकी शक्ल हमें देखने को मिल जाती है। मान लीजिए अगर पाँच साल के अंतराल पर चुनाव होंगे तो नेताजी एक बार चुनाव जीते, पाँच साल गायब रहेंगे, मालूम ही नहीं चलेगा नेताजी कहाँ गए। तो वो उसको भी ध्यान में रखते विरोध किया जाता है। एक देश एक चुनाव के विरोध में पांचवा तर्क ये भी दिया जाता है कि भारतीय जनसंख्या के मामले में विश्व का दूसरा सबसे बड़ा देश है और अब आप देख रहे हैं कि पहले स्थान पर पहुंच गया है, ऐसी भी कहा जा रहा है यूएन की नई रिपोर्ट के अनुसार। 140 करोड़ जनसंख्या बताई जा रही है, चाइना से आगे हम लोग निकलने की बात हो रही है। लिहाजा बड़ी आबादी और आधारभूत संरचना के अभाव में लोकसभा और राज्यों की विधानसभाओं का चुनाव एक साथ कराना तार्किक प्रतीत नहीं होता है। अब फिलहाल आगे की राह क्या हो सकती है ये आप लोग देख लीजिए। एक देश एक चुनाव की अवधारणा में कोई बड़ी खामी नहीं है, किंतु राजनीतिक पार्टियों द्वारा जिस तरह से इसका विरोध किया जा रहा है उससे लगता है कि इसे निकट भविष्य लागू भविष्य लागू कर पाना संभव नहीं है। और इसमें कोई दो राय नहीं है कि विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र भारत हर समय चुनावी चक्रव्यूह में घिरा हुआ नजर आता है। चुनाव के इस चक्रव्यूह से देश को निकालने के लिए एक व्यापक सुधार चुनाव सुधार अभियान चलाने की चलाने की आवश्यकता है। इसके तहत जनप्रतिनिधित्व कानून में सुधार, काले धन पर रोक, राजनीति में बढ़ते अपराधीकरण पर रोक, लोगों में राजनीतिक जागरूकता पैदा करना शामिल है और जिससे समावेशी लोकतंत्र की स्थापना की जा सके।
यदि देश में एक देश एक कर यानी कि जीएसटी लागू हो सकता है तो एक देश एक चुनाव क्यों नहीं हो सकता है। अब समय आ गया है कि सभी राजनीतिक दल खुले मन से इस मुद्दे पर बहस करें ताकि इसे अमली जामा पहनाया जा सके। और कई विद्वान तो ये भी कहते हैं कि चुनाव कराना बड़ी बात नहीं है, आराम से कराया जा सकता है, कोई परेशानी खड़ी नहीं होगी, ना तो पैसे की परेशानी होगी ना जनसंख्या की परेशानी होगी। लेकिन सभी राजनीतिक दल एक हो जाए, उनका एक मत हो जाए, तब और अच्छे से संभव हो सकता है। तो मुझे लगता है कि इतने पॉइंट आप लोग याद रखिएगा, अगर क्वेश्चंस पूछा जाता है तो आसानी से आप लोग उस पर आंसर लिख पाएंगे, ठीक है।